आज रमाने में स्लाम लेकुम दोस्तों वेलकम टू फरहत का किचिन आज हम बनाएंगे मैगी डाल तड़का चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं हमने यहां पर मूंकी डाल ली है और यहां पर हम नमक स्वादन उसार लेंगे अधी छोड़ी चमच हल्दी पॉड़र अधी छोड़ी चमच काली मिच पॉड़र और दो खरी हरी मिर्च सबको हम प्रेशर कुकर में डाल देंगे और एक कप पानी डालेंगे और इसे हम अच्छे से पकने के लिए रख देंगे देखिए यहां पर यह सारे मुसाले डाल के और एक कप पानी डालेंगे हम और इसे हम अच्छे से पका लेंगे मैंने इसे लगबग तीन से चार सीटी दिया था तक हमारा दाल पकरा यहां पे हम लेंगे मैगी बॉयल किये हुए फ्रेश क्रीम यहां पे एक प्याजबारी कटवा, दो हरे मिच, एक टमाटर और शाही जीरा आदी छोटी चमच, यहां पे मैगी मसाला, कसूरी मेथी, एक छोटी चमच, लाल मिच पॉडर, एक अंडा और धन्याग अच्छे से हम करहाई में गरम कर लेंगे और हमारा यहां पे दाल भी रेडी है यह देखिए इस तरह से कित्य अच्छे से गल गया है हमारा बच्छे से गरम हो गया, इसमें हम लासन और अद्रक का पेस्ट डाल देंगे यह देखिए और जब यह थोड़ा पट जाए तब हम इसमें हर इमिच डालेंगे और शाही जीरा डालेंगे पहले हमने यहां पर शाई जीरा डाल कि इस अच्छे से पका लिया है और फिर हम इसमें हरे में चोल प्यास आड़ कर देंगे और इसे हम थोड़ी देर पकाएंगे जब तक कि प्यास की कच्छापन दूर ना हो जाए अच्छे से मीडियम फ्लेम पर ही पकाना है हाई फ्लेम नहीं करना है यह देखिए हमारा प्यास अच्छे से पक चुका है इसे हमें गोल्डन ब्राउन नहीं करना है और यहां पर हम अंडे डाल देंगे अगर आपंडे नहीं खाना चाहते हैं तो इसे अवाइट करें और यहाँ पर पनीर भी डाल सकते हैं और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह देखिए इस तरह से हमें प्लेम को मीडियम ही रखना है हाई नहीं करना है यह विल्कुल ही प्यूजिन डेश है और बहुत ही टेस्टी बनती एक बार आप इसे जरूर बना के ट्राई कीजिएगा और यहाँ पर हम लालमेश बॉडर डालके से अच्छे से भूनेंगे और इसके बाद हम कसूरी मेथी आड़ करेंगे इसमें अब यहाँ पर अब हम यहाँ पे मैगी आट कर देंगे मैगी को सिफ पाली में बॉइल करके अच्छे से इसे ड्रें कर लिया था है इस तरह से अच्छय मिक्स करना है मसाले में नाकि मैगी में प्यछय से मसाले मिक्स हो जाए की इा को इए वायं सबढ़ा है कि देखिे इस तरह से अच्छे से एक से दो मेन्ट के लिए मुडूना है और हम यहां पर मैगी मिसाला आड़ करेंगे, हम यहां पर मैगी मिसाला पूरा आड़ नहीं करेंगे, हम हाफ ही आड़ करेंगे, हाफ हम लास्ट में आड़ करेंगे, जब हम दाल आड़ कर देंगे, तब देखे अब यहां पे हम टमाटर आड़ कर देंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे इसे हमें हलकी हाथ से मिक्स करना है वरना मैगी पुरा मैश हो जाएगा और यहां पे डाल में गरडी करेंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और चाहिए अच्छे से मिक्स हो जायेगई फिर हम इसपे पानी आड़ करने के रख देंगे यह देखे जब इसमें बॉइल आ जाएगा तब हम इसे कैसे उतार देंगे यहाँ पर मैंने चार छोटी चमच फ्रेश क्रीम एड़ किया है अगर आपती पर फ्रेश क्रीम नहीं है तो आप दूद की मलाई भी यूज़ कर सकते हैं और अब हम यहाँ पर मैगी मसाला डाल दे पानी कम लगे तो आप पानी और भी आड़ कर सकते हैं यह ज्यादा पतला नहीं बनता है यह देखे यह बॉयल हो गया अच्छे से और यहाँ पर हम तरके की तयारी करेंगे यहाँ पर मैंने तेल लिया है तेल जिब अच्छे से गरम हो जाएगा फिर हम उसमें सुखी लाल मिर्च लेसन और चाही जीरा डालेंगे मैंने आप पर तीन लेसन की कलियों को छोटे चोटे काद लिये हैं और इसमें हम डाल देंगे इसे और यह ख्रैकल हो जाएगा फिर हम इसमें आधी चोटी चमच लाल मिर्च पॉर्डर डाल देंगे और इसे हम तरक लगा देंगे दाल में, देखे, हमारा दाल तयार है, सर्फ होने के लिए, हम एक बावल में निकाल लेंगे, जिसमें हमें सर्फ करना है, अब चाहे तो इसे रोटी, फ्राइड राइस या सिर्फ इसे सूप के तरह भी खा सकते हैं, यह बहुत ही अरसानी से बनने वाला दाल है, देखे, इस तरह से हमें इसे सर्फिंग बावल में डाल देना है, इसे हम अब गार्निशिंग करेंगे, यहाँ पे हम लाल मेश लगा देंगे, सुख्य जो हमने तरके में लगाया था, उसे हम निकाल के यहाँ पे रख देंगे, और फिर हम थोड़ी सी धरिया पत्ते डालेंगे इसम और फ्रेश क्रीम से इसे गार्निश करके सर्फ करेंगे, यह देखिया मेरा मैगी डाल तरका बिल्कुल तयार है सर्फ होने के लिए, एक बार आप इसे ज़रूर ट्राइ किजिएगा, यह बहुत ही टेस्टी बनता है और बहुत ही आसानी से बनने वाला दिश है, मेरी रेसिपी मैगी डाल तरका पसंद आई हो तो कमेंट में जरूर बताइएगा और इसे एक बार जरूर ट्राइ किजिएगो और वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा